Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपने अपने कामों में मस्त और व्यस्त भी होंगे। तो फ्रेंड्स, ये जो मेरा प्लांट है एडेनियम का प्लांट, देखिए ये कितना इसमें फ्लावरिंग आया हुआ है और ये कितना घना और बुशी है, बिल्कुल एक पेड़ का शेप लग रहा है। तो इसको मैंने एक वृक्ष का ही शेप दिया है, क्योंकि ये जो प्लांट है पिछले साल मैंने इसको रिपोर्टिंग किया था, ये प्लांट मेरा गमले को फाड़ दिया था, इतनी ज़्यादा इसकी रूट बॉन्ड हो गई थी और इसके कोडेक्स जो थे ना वो बहुत बड़ा हो गया था, जो किसी भी गमले में नहीं आ रहा था। तो मैंने उसके कोडेक्स को काट दिया था। अगर आपको देखना है तो मेरे पिछले वीडियो में देखिएगा कि मैंने इसके पूरे कोडेक्स को काट के हटा दिया था। तो बहुत सारे मेरे फ्रेंड्स, यूट्यूबर फ्रेंड्स बोल रहे थे कि ये प्लांट जो मर जाएगा क्योंकि इसके पूरे कोडेक्स को आपने काट दिया है। तो मुझे लगता नहीं था कि दोस्तों ये मेरा प्लांट बचेगा, क्योंकि उसको बुरी तरह मैंने कट करके लगाया था, तो छोड़ दिया था मैंने। इस इस गमले में 12 इंच के गमले में इसे लगा दिया था और देखिए अभी भी ये एक साल के बाद इस गमले में पूरा कवर कर लिया है और इसका कोडेक्स नहीं बन पा रहा है, क्योंकि ये जो कटिंग से मैंने तैयार किया था प्लांट, तो कटिंग से किए हुए प्लांट्स को कोडेक्स नहीं बनता है और बीज से अगर लगा रहे हैं तो उसमें बहुत अच्छे कोडेक्स बनते हैं। और इसके ब्रांच देखिए दोस्तों कितने मोटे से हो गए हैं। तो इसमें कोडेक्स नहीं है, लेकिन इसमें फ्लावरिंग ज़बरदस्त है और ये बिल्कुल एक के पेड़ जैसा देखिए बन गया है और बहुत ही फ्लावरिंग कर रहा है। तो दोस्तों इस तरह का मेरा था कि मैं इसको एक वृक्ष का लुक दूँ और वैसा ही हुआ, ये बिल्कुल वृक्ष जैसा लग रहा है। और मैं चाहती हूँ कि इसको और भी बड़ा बड़े से गमले में रिपोर्ट करूँगी और इसको और बड़ा शेप दूँगी, तो उसके लिए मुझे प्रूनिंग करना पड़ेगा, इसमें टाइम टू टाइम इसकी देखभाल करनी पड़ेगी। तो दोस्तों ये ये जो प्लांट है ना बिल्कुल लो मेंटेनेंस प्लांट है और इसमें बहुत कम केयर की ज़रूरत पड़ती है और ये बहुत आसानी से लग जाता है कटिंग से। तो देखिए मैंने कटिंग से ही तैयार किया है और बिल्कुल गोल बना दिया है। तो इसको देख रेख के लिए सबसे ज़रूरी है दोस्तों इसको धूप, क्योंकि ये प्लांट जो है ना वो धूप में बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है और ये एक परमानेंट प्लांट है जो कि सालों भर इसमें फूल खिलता ही रहता है। लेकिन अभी जो अप्रैल मई जून तक इसमें इतने भर भर के फूल आते हैं कि देखते बनता है। तो ये प्लांट धूप का प्लांट है, इसे कम से कम पाँच छः घंटे की धूप अगर मिलती है तो इसमें फ्लावरिंग ज़बरदस्त होते रहता है। और दोस्तों इसकी जो ब्रांच है ना इसमें बहुत ज़्यादा पानी रहती है, इसलिए इसे पानी की बहुत कम ज़रूरत रहती है। अगर हम दो तीन दिन तक इस प्लांट्स में पानी ना भी दें तो भी ये प्लांट बहुत अच्छे से चलता है, क्योंकि इसके हर ब्रांच में पानी रहता है, ये अपने लिए पानी सेव करके रखता है। और देखिए इसको मैंने कटिंग कहाँ कहाँ से किया है, तो इस तरह से कटिंग करने से ये घना और बुशी बन जाता है। तो कोई भी प्लांट्स को दोस्तों हमेशा प्रूनिंग करना चाहिए ताकि वो घना और बुशी बना रहे और उसमें ज़बरदस्त फ्लावरिंग हो।
बात करें दोस्तों इसकी मिट्टी की कि इसकी मिट्टी कैसी होनी चाहिए, तो इसकी मिट्टी बिल्कुल वेल ड्रेन वेल ड्रेन होनी चाहिए और बिल्कुल भुरभुरी होनी चाहिए, क्योंकि इसके स्टेम में ना बहुत ज़्यादा पानी और इसके ब्रांच में बहुत ज़्यादा पानी होता है। तो अगर हम ज़्यादा पानी डालेंगे तो ये नीचे से गलने लगता है, इसमें फंगस लग जाते हैं। तो इसकी मिट्टी ऐसी बनाएँ कि जब हम पानी इसमें डालें तो वो जल्दी से सूख जाए और वो इसका गमले का ड्रेनेज होल जो है वो अच्छी होनी चाहिए, ताकि जब भी हम पानी डालें वो आसानी से नीचे लग, निकल जाए और इसके रूट्स के पास पानी ना रहे। तो इस तरह की मिट्टी बनाएँ, जैसे एक भाग इसमें मिट्टी डालें, एक भाग इसमें रेत और एक भाग इसमें कंपोस्ट, कोई भी कंपोस्ट डाल सकते हैं आप, गोबर की खाद डाल सकते हैं या फिर वर्मी कंपोस्ट। और इसके रूट में फंगस बहुत जल्दी लगते हैं, तो इसलिए इसमें नीम की खली मिट्टी में ज़रूर मिला के डालें या फिर फंगिसाइड। इस तरह की मिट्टी बनाएंगे दोस्तों तो ये प्लांट बहुत ही हैवी और बड़ा सा प्लांट ये बन जाता है और इसमें फ्लावरिंग भी बहुत ज़बरदस्त होती है। वैसे तो इस प्लांट्स की बहुत ज़्यादा केयर नहीं खोजता है, केवल धूप पानी से बचा, धूप में रखिए, पानी से इसको बचा के रखिए, क्योंकि बरसात के दिनों में ये ख़राब होने का डर रहता है। तो इसलिए इसे ऐसी जगह रख दे जहाँ इसको पानी न ज़्यादा जाए, इसके प्लांट पर पानी ज़्यादा ना लगे, क्योंकि बरसात में ये ख़राब होने का बहुत चांस हो जाता है, गल जाता है। तो इसलिए बारिश के दिनों में इसे हटा के रखें। और दोस्तों बात करें इसकी फर्टिलाइज़र की, तो इसमें अगर हम फर्टिलाइज़र नहीं देते हैं तब भी थोड़े बहुत फ्लावरिंग करता है, लेकिन अगर हम फर्टिलाइज़र डालते हैं तो इसमें इतने हैवी फ्लावरिंग करता है। तो इसमें टाइम टू टाइम कुछ ना कुछ फर्टिलाइज़र डालते रहना चाहिए दोस्तों। तो यहाँ पर देखिए मैं जो फर्टिलाइज़र बना रही हूँ बिल्कुल ऑर्गेनिक और फ्री का फर्टिलाइज़र है, जो सभी फूलों वाले पौधों पर बहुत ही बेहतरीन काम करता है। उसका रिजल्ट देखिए बहुत अच्छा आता है। तो दोस्तों वो है ये, ये देखिए मैंने केले केले के छिलके को पानी में डाला है। केले पोटेशियम का भर, भरपूर स्रोत है, तो ये मैंने केले को पानी में डाल दिया है। और ये दूसरा चीज़ है दोस्तों, ये बीट रूट यानी चुकंदर। चुकंदर में बहुत सारे कैल्शियम, विटामिन्स, मिनरल्स और इसमें बहुत सारे फाइबर रहते हैं। तो ये हम हमारे शरीर को तो फ़ायदा करता ही, हमारे प्लांट्स के लिए भी बहुत अच्छा होता है। तो इसको दोस्तों हम किस तरह बनाना है, ये देखिए पानी मैंने रख दिया है और इस प्लांट्स के लिए मैं तैयार कर रही हूँ। तो इसके लिए दोस्तों बनाने की विधि जो है वो मैं ये इस बीट रूट को कट कर दी हूँ। आप चाहे तो ऐसे दो तीन टुकड़े करके या फिर इसको मिक्सी में पीस भी सकते हैं, लेकिन मैंने पीसा नहीं है। इस तरह टुकड़े टुकड़े कर दिए हैं और इसको मैंने ये केले के छिलके वाले पानी में मैंने डाल दिया। और दोस्तों ये तीन दिन तक मैं इसको इसी तरह रखूँगी, ये देखिए, और इसको तीन दिन तक ऐसे रख देती हूँ। अब चलिए कुछ प्लांट्स को काम कर लेते हैं। तो फर्टिलाइज़र डालने के पहले दोस्तों कोई भी प्लांट्स की गुड़ाई ज़रूर कर ले, ताकि उसके जो रूट है ना वहाँ तक ऑक्सीजन पहुँच सके और नीचे अगर मिट्टी गीली है तो मिट्टी सूख भी जाए। तो ये देखिए मैंने गुड़ाई कर दिया है। अब ये तीन दिन बाद का रिजल्ट है दोस्तों। यहाँ पर देखिए ये तीन दिन बाद कैसा हो गया है इसका कलर, और इसमें थोड़े उजले उजले कलर के ये क्रीम जैसे लगे हुए हैं। तो ये फर्टिलाइज़र बहुत अच्छे से तैयार हो गया है। आप चाहे तो दो दिन में भी कर सकते हैं। तो मैंने तीन दिन यहाँ रखा था और इसको देखिए छन्नी से छान लेते हैं। आ, ये जो हमारा चुकंदर और केले के छिलके था उसको मैंने कट करके डाला था और ये उसको छान लेते हैं अच्छे से। तो छानने के बाद दोस्तों देखिए ये सभी जो आ गए हैं इसमें। और ये देखिए पावरफुल लिक्विड फर्टिलाइज़र्स ये तैयार हो गया। और ये जो केले के छिलके और बीट के जो बचे हुए हैं ना टुकड़े, इनको मैं अपने वेस्ट कंपोस्ट में डाल दूंगी, जहां मैं किचन वेस्ट से जो खाद बनाती हूँ। और ये देखिए ये मैंने एक नाप वाला बर्तन लिया है जिसमें ये एक लीटर के डेढ़ लीटर का है और यहाँ पर देखिए दिया हुआ है। तो ये आधे लीटर के करीब इसमें हुआ है और मैं इसमें एक लीटर पानी भरपूर डाल दूँगी। तो यहाँ पर देखिए एक लीटर, आधे लीटर वो है और एक लीटर मैंने पानी डाला है, ये हो गया है डेढ़ लीटर। और इसको चलिए अब अप्लाई करते हैं अपने प्लांट्स पर। तो देखिए इसका जो कलर है वो बहुत बिल्कुल खूबसूरत भी लगता है, बहुत अच्छा लग रहा है देखने में। और ये जो काम जो करेगा बहुत अच्छा काम करता है सभी फूलों वाले प्लांट्स पर। तो इसको एक लीटर के करीब मैंने इसमें डाल दिया है और देखिए आधे लीटर मेरा बच गया है। तो ये सभी मेरे ऊपर जो प्लांट है, छोटे-छोटे जो प्लांट है उन सब में भी डाल दूँगी, उनकी ग्रोथ भी बहुत अच्छी हो जाएगी। तो इस तरह से इस प्लांट्स की केयर करते हैं दोस्तों और बहुत अच्छे से इसमें रिजल्ट भी मिलता है। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसी लगी और वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा बेल आइकन घंटी के साथ दोस्तों, ताकि जब भी कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो एक कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपने काम में व्यस्त रहें। बाय दोस्तों।